दूसरा पित्त का हिस्सा, पित्त का हिस्सा बहुत क्लिर है, एकदम straight forward है, कि घी जादा खाएंगे पित्त आपका हमेशा सम रहेगा, और जादा घी खाने का जो समय है, वो बारिश के दिनों में और यह जो गर्मी के दिन होते है उस समय घी जादा खाएए, ताके पित्त को कं ट्रोल करके रख और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्धित अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करना है जीवन शैली में बदलाव से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगे दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेगे तो ये तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चले अब और दूसरी चीज़ों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीज़े हैं जो आपके आसपास है और आपके वात-पित-कफ तीनों को सम पे लाने में मदद कर सकती है ये तीनों सम भाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीज़े हैं तो बागवटी जी कहते हैं रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं सब वहीं है बागवटी जी ने एक सूत्र लिखा है दुनिया का सबसे बड़ा ओशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा ओशदी केंद्र रसोई घर है अब दुरभागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला वहां मसाला कुछ नहीं है सब ओशदी है मसाले का और ओशदी का अंतर मालूम है ये मसाला तो श गुस गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राज्जी रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है मुगलों के राज्जी के पहले एक भी जगे किसी भी शास्त्र में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशृत में कहीं मसाला नहीं है बागवट की कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए है न दस्वी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाले शब्द का इस्तेमाली नहीं किया हर जगे है तो औशदी है औशदी औशदी जीरा औशदी धनिया औशदी ये औशदी के रूप में है तो इनकी जो प्रापरटीज है रसोई घर की औशदी ये सब आपके चिकितसा के लिए है अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने जो हमारी दादी है नानी है उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए धनिया चाहिए हींग चाहिए मातरा कितनी-कितनी चाहिए वो सब बड़े वेग्जाने को और चिकितसक लोग रहे होंगे क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद पित कफ की स्थती सम और असम होती रहती है आप जानते हैं सुबह जो है ना वाद जादा होता है शरीर में सुबह सुबह दुपहर को पित जादा होता है शाम को कफ जादा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो बात पित कफ उपर नीचे होता रहता है तो सबजियों में उसी के हिसाब से ओशदिया डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक बिन मैंने दादी से पूछा कि यही सबजी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाइन थी कि अजवाईन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाईन है और दुपहर को पित बढ़कता है आप जानते हैं और वो स्वावा भी कै क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़क नहीं चाहिए तो उस समय अजवाईन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाईन की जरूरत होती है पित को सम पे लाने के लिए तो भारत में जादातर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाइन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठा उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीज़े हैं ज्यादातर अजवाइन ग्रस्त होती हैं या अजवाइन से बनती हैं क्योंकि पित्त को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे हैं हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम जीडीपी का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से जीडीपी निकलता है इस देश का ग्रॉस डॉमस्टिक प्रॉडट्ट तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि जीडीपी में आप विच्चित्र-बिच्चित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो जीडीपी का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ी डकैतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो GDP बढ़ेगा और प्रदान मंतरी छाती ठोक के कहगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया तो हमारे जो GDP के कैलकुलेशन नहीं है उसका बारसरकार कोई कैलकुलेशन नहीं करती कि किसी माने 1 किलो पापर बना दीए तो GDP बढ़ा कि नहीं तो कहते हैं जी मालूं नहीं बढ़ा कि नहीं बढ़ा कियोंकि कैलकुलेशन नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी, पांच किलो दाल की, तो GDP बढ़ा के नहीं बना, आपका मन क्या कहता है, बुद्धी क्या कहती है, बढ़ा के नहीं बढ़ा, किसी ने बड़ी बना दी, किसी ने पापड़ बना दी, किसी ने कुछ बना दी, किसी ने गोंद के लड़ू बन में ये महिलाओं के किये हुए काम को काम ही नहीं मानती आपको मालूम है दो हजार साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा और आज भी है ये कई देशों वो मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है क्यों वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते हैं ह आत्मा सिर्फ पुरुशों में होती है तो इस्तरी जो करे वो बेकार है पुरुश जो करे वो ही अच्छा है तो उनके यहां से यह कैलकुलेशन हमारे आ गया कि इस्तरी कुछ भी करे तो कामी का नहीं तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया उसमें हम सब के दिमाग ख बस अंतर इतना है कि डॉक्टर को आप फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे हैं हमारी दादी नानी फोकट में वो यह एडवाईज दे रही है धनिया खाओ जीरा खाओ और यह अजवाइन खाओ आपके पेट की गैस खतम हो जाएगी और यह साले 3000 साल से वैसे का वैसा ही अजवाईन खाओ तो गैस खतम होती ही है कभी भी आप करके देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में एसिरिटी की तकलिफ हो आज से शुरू कर दो आप खाना खाया तो उसमें ध्यान रखो अजवाईन जादा रहे दाल में सबजी में वगरा वगरा और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो खाना खतम करते ही थोड़ी अजवाईन खालो अजवाईन जादा तकलिफ ना कर दे उसका बैलेंस है काले नमक के साथ तो थोड़ा अजवाईन और काला नमक मिला के हर खाने के बाद खा के देख लो तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो तो आप जो कहो मैं हारने को तयार ये गारंटी मैं नहीं दे रहा हूँ ये गारंटी अजवाइन दे रही है मेरी गारंटी नहीं अजवाइन के गारंटी है तो वो कहते हैं बागवटे जी की पित्य को सम रखने के लिए हमारे रसोई में गी के बाद जो दूसरी चीज़ है वो है अजवाइन